Hello friends, welcome to Mission KVS। आज हम पढ़ेंगे राजस्थान के आर्किटेक्चर का एक और टॉपिक जिसका नाम है राजस्थान के जितने मंदिर हैं वो मैं पढ़ाने वाला हूं। आज मैंने दुर्ग को डिस्कस कर दिया था, लेकिन आज मैं राजस्थान के मंदिरों को डिस्कस करने वाला हूं आज बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। तो आज हम बिल्कुल अच्छे तरीके से, बढ़िया तरीके से जितने भी राजस्थान के मंदिर हैं उनको अच्छे से पढ़ लेंगे, क्योंकि ये भी राजस्थान की स्थापत्य कला यानी राजस्थान के आर्किटेक्चर का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। पार्ट देखो, ये जो राजस्थान के आर्किटेक्चर है ना, architecture of rajasthan, राजस्थान की वास्तुकला, अगर हम किसी क्षेत्र की वास्तुकला पढ़ रहे हैं तो सिर्फ हमें दुर्ग पढ़ के हमारा काम तो चलेगा नहीं। हमें अगर किसी क्षेत्र की वास्तुकला को यानी आर्किटेक्चर को समझना है तो हमें वहाँ के मंदिर को देखना होगा। देखो मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि भारत एक ऐसी भूमि है जिसको मैं अगर मंदिरों की भूमि कहूँ तो कोई गलत बात नहीं होगी, क्योंकि हमारे भारत में कई साल से, आदिकाल से मंदिरों को देखा जा रहा है। देखो अगर आक्रमणकारी नहीं आते और आक्रमणकारी अगर हमारे मंदिरों को नहीं तोड़ते तो मैं वास्तव में बता रहा हूँ हमारे पास इतने हेरिटेज मौजूद थी कि यूनेस्को को विश्व धरोहर बनाते बनाते पसीने छूट जाते, ठीक है। तो हमारे पास बहुत सारी धरोहर मौजूद थी, बट उसके बाद भी हमारे जो रक्षक थे, जितने भी योद्धा थे, उन्होंने बहुत सारे मंदिरों को बचाया और आज हम उनमें से कुछ मंदिरों के बारे में पढ़ेंगे जो आपके आरबीएससी की दसवीं की बुक में दिया हुआ है, ठीक है। दसवीं और आठवीं दोनों बुक में मिक्स करके, एट्थ, हाँ एट्थ में और दसवीं में दोनों में मिक्स करके दिया हुआ है, ठीक है। तो उससे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, आरबीएससी से बाहर एक बूंद नहीं पढ़ाऊंगा क्योंकि मेरे को पता है उससे बाहर कोई क्वेश्चन आना नहीं है। अगर फिर भी आपको कुछ समझना है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। किसी भी क्षेत्र की संस्कृति को, कल्चर को जानने में मंदिर बहुत मदद करता है। किसी भी क्षेत्र की आर्किटेक्चर को यानी वास्तुकला को जानने में, शिल्पकला को जानने में, क्राफ्टशिप को जानने में हमारी कौन मदद करता है? मंदिर मदद करता है। मंदिर सिर्फ एक आस्था का, ठीक है, रिलीजियस पर्पस का केंद्र नहीं होता, बल्कि मंदिर किसी क्षेत्र की, किसी एरिया की पूरी हिस्ट्री, ज्योग्राफी सब बता देता है, ठीक है। हमारे भारत में पाए जाने वाले पुराने से पुराने मंदिर हमारे भारत के पुरानी संस्कृति के बारे में, पुराने कल्चर के बारे में बताते हैं, ठीक है। तो मंदिर हमारी लाइफ का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट रहे हैं स्टार्टिंग से, from the very beginning of our Indian eras, ठीक है। तो ये है कुछ राजस्थान के मंदिर जो अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है। इनकी इनकी ही वास्तुकला, इनकी आर्किटेक्चर को पढ़ेंगे। इसके बाद हम पढ़ने वाले हैं, मंदिरों को पढ़ाने के बाद मैं पढ़ाऊंगा महल, छतरियाँ, महल हो गया, छतरियाँ हो गया, तुम्हारे जितने भी दरगाह हो गया, ठीक है। ये तीन चीज़ रह जाती हैं, इनको पढ़ाना है। इसके बाद तुम्हारे जितनी भी आर्किटेक्चर और विरासत वाली टॉपिक है वो पूरा खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो इसकी टेंशन परेशानी लेनी नहीं है। अगर बोला है कि अगस्त तक सिलेबस कंप्लीट होगा तो होगा, एक आध टॉपिक वो सितंबर में फिक जाएंगे, खैर उसके बाद छोड़ो। तो ये है कुछ ऐसे मंदिर जिनके बारे में मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ। बहुत ही इंपॉर्टेंट मंदिर है, ठीक है। एक एक करके सबके बारे में पढ़ेंगे। जैसे मैंने दुर्ग स्थापत्य की, दुर्ग आर्किटेक्चर की कुछ शैलियाँ बनाई थी, कुछ शैलियाँ बताई थी, कुछ फॉर्म्स बताए थे, कुछ स्टाइल बताई थी, ऐसे ही मंदिर शिल्प की, टेम्पल क्राफ्ट की भी कुछ शैलियाँ हैं, फॉर्म्स है, स्टाइल है। पहले उसको पढ़ लेते हैं, फिर कुछ मंदिरों के एग्जाम्पल पढ़ लेंगे और हमारे टॉपिक खत्म। ओके, ये कुछ एग्जाम्पल है, पिक्चर है, इनको आगे देखने को भी मिलेगा अपने को, ठीक है।
मंदिर शिल्प का इतिहास, हिस्ट्री ऑफ टेम्पल क्राफ्ट या टेम्पल आर्किटेक्चर। कहीं कहीं मैं इंग्लिश लिखना भूल गया हूँ आज, तो वो तो चला ही लोगे, ईजी वाली है, ज़्यादा हार्ड नहीं है, मैं बोल भी दूंगा वैसे भी, ठीक है। राजस्थान में सातवीं सदी से पूर्व जो मंदिर बने, दुर्भाग्य से उनके अवशेष ही प्राप्त होते हैं। The temples which were built in Rajasthan before the seventeen, seventh century, unfortunately only their remains, remains are founded. पुराने जो सातवीं सदी से पहले के जो मंदिर थे, आज उसमें से बहुत कम, उससे कुछ अवशेष ही मिलते हैं, ठीक है। कुछ रिमाइंस, रिमाइंस भी मिलते हैं, कुछ ज़्यादा कुछ मिलता नहीं है, ठीक है। राजस्थान के जो पुराने मंदिर हैं, बहुत पुराने जो हैं, उसका कुछ ज़्यादा आज आ, हमारे हाथ में देखने को मिलता नहीं है, ठीक है। बैराट का अब सातवीं सदी से पूर्व के जो मंदिर है उनमें कौन कौन से मंदिर आ जाते हैं? बैराट का मौर्ययुगीन गोल बौद्ध मंदिर, ठीक है। न, न, नगरी चित्तौड़गढ़ का वैष्णव मंदिर, ठीक है, वैष्णव टेम्पल ऑफ चित्तौड़गढ़ नगरी एंड मौर्य, मौर्य एरा गोल बौद्धिक मंदिर, गोल बौद्धिक टेम्पल बैराट। तो ये वो सातवीं सदी से पहले के यानी सेवन सेंचुरी से पहले के कुछ मंदिर हैं जिनके अब ज़्यादा खास अवशेष या कुछ क्लूज वगैरह भी देखने को खास कुछ मिलता नहीं, बहुत थोड़ा कुछ मिलता है देखने को इनके बारे में। तो ये आपके बुक में लिखा था, मैंने यहाँ पे लिख दिया है, ठीक है। मंदिर स्थापत्य की प्रमुख शैलियाँ, major styles of temple architecture. Temple architecture के कुछ मेजर स्टाइल है, मेजर शैलियाँ, जैसे दुर्ग की फोर्ट की स्टाइल्स थी, ठीक है, वैसे ही मंदिर की भी स्टाइल्स है कुछ बनाने के तरीके, ठीक है। लगभग आठवीं सदी से राजस्थान में जिस क्षेत्रीय शैली का विकास हुआ उसे गुर्जर प्रतिहार अथवा महामारू कहा गया। देखो, the the regional style that developed in Rajasthan from about the eighth century was called Gurjar Pratihar और महामारू, ठीक है। ये वो स्टाइल थी जिसके तहत राजस्थान में बहुत सारे मंदिर बने, ठीक है। गुर्जर प्रतिहार शैली के या गुर्जर प्रतिहार, गुर्जर प्रतिहार स्टाइल के फॉर्म के बहुत सारे मंदिर हमारे राजस्थान में देखने को मिलते हैं, इनके एग्जाम्पल मैं दूंगा। इसके अलावा टेम्पल क्राफ्ट के और भी अलग अलग स्टाइल है मंदिर बनाने की, अलग अलग शैलियां हैं मंदिर बनाने की, ठीक है। इस शैली के अंतर्गत अब हम गुर्जर प्रतिहार शैली को पढ़ेंगे पहले अच्छे से। उसके अंडर में, उसके अंडर में कौन-कौन से टेम्पल का कंस्ट्रक्शन हुआ था वो पढ़ेंगे, कौन-कौन से टेम्पल बनाए गए वो पढ़ेंगे, ओके। इस शैली के अंतर्गत प्रारंभिक निर्माण महा मांडोर के प्रतिहारों, सांबार के चौहानों और चित्तौड़ के मौर्यों ने करवाया। स्टार्टिंग में जितना भी कंस्ट्रक्शन है ना वो इन्हीं लोगों ने करवाया, प्रतिहार्स ऑफ मांडोर, ठीक है, Chauhans of Sambhar and Mauryas of Chittor. इन्हीं लोगों ने स्टार्टिंग में क्या करवाया था, कंस्ट्रक्शन करवाया था गुर्जर प्रतिहार स्टाइल में, गुर्जर प्रतिहार शैली में मंदिर बनवाए थे, ठीक है। गुर्जर प्रतिहार शैली के प्रमुख मंदिर, अब इसके बारे में मैं आगे भी बताऊंगा डिस्क्राइब करके, बट अभी समझ लो कि गुर्जर प्रतिहार स्टाइल में कौन-कौन से मंदिर बने थे। स्टाइल, फॉर्म, शैली एक ही चीज है।
ठीक है। पाली जिले में आउवा व बालोतरा के पास, ठीक है, कामेश्वर रणछोड़ मंदिर, ठीक है, पाली जिले में बेसिकली पाली डिस्ट्रिक्ट में दो मंदिर है, कामेश्वर और रणछोड़ मंदिर, रणछोड़ टेम्पल। ये किसके एग्जाम्पल है? गुर्जर प्रतिहार शैली के, गुर्जर प्रतिहार फॉर्म के एग्जाम्पल है। गुर्जर प्रतिहार शैली का जो लास्ट टेम्पल है, फाइनल टेम्पल, जो अंतिम, इसके बाद इस शैली में कोई खास टेम्पल बना ही नहीं था, तो ये आखिरी टेम्पल है किराडू का सोमेश्वर मंदिर। जो किराडू है यहाँ पे एक नहीं पांच छह सात मंदिर एक साथ बने हुए हैं अलग अलग देवी देवताओं के। तो किराडू का सोमेश्वर मंदिर किसके, किस आर्ट, किस क्राफ्ट के अंदर या किस शैली के अंदर बना है? गुर्जर प्रतिहार शैली के अंदर। कब? 1016 के आसपास, ठीक है। सोलांकी या मारू गुर्जर शैली। अब गुर्जर प्रतिहार स्टाइल या गुर्जर प्रतिहार शैली के बाद हम पढ़ेंगे सोलांकी या फिर मारू गुर्जर शैली, एक ही बात है। इसके अंतर्गत कौन कौन से मंदिर बने? मंदिर शिल्प का स्वर्णिम काल ग्यारहवीं से तेरहवीं सदी का था। राजस्थान में the golden period of temple craft was 11 to 13 century. इस बीच मंदिर काफी उत्तम किस्म के बने थे, एक नंबर के मंदिर बनते थे इस समय राजस्थान में, और उसमें ये जो सोलांकी शैली है ये काफी आगे थी, और इसके इसी शैली के अंतर्गत इस समय बहुत इस पीरियड में बहुत सारे मंदिर बनाए गए, ठीक है। सोलांकी शैली के मंदिर, सोलांकी स्टाइल टेम्पल, ठीक है। ओसिया का सचिया माता मंदिर, जो सचिया माता मंदिर है ओसिया का है। ओसिया में और भी बहुत सारे मंदिर मौजूद हैं, उसमें से ओसिया में मैं बता दूं, ओसिया एक जगह है जहां पे सचिया माता का टेम्पल, इसके अलावा वैष्णव टेम्पल, वैष्णव विष्णु जी के टेम्पल, और इसके अलावा जैन टेम्पल, जैन जो जैन धर्म है उनके टेम्पल बहुत सारे मौजूद हैं। बहुत सारे मीन्स कुछ कुछ चुनिंदा जो काफ़ी इंपॉर्टेंस रखते हैं। चित्तौड़गढ़ दुर्ग में समिधेश्वर मंदिर, समिधेश्वर टेम्पल इन चित्तौड़गढ़, ये भी इस सोलांकी स्टाइल का एक एग्जाम्पल है। सोलांकी शैली की विशेषता, कैरेक्टरिस्टिक ऑफ दिस स्टाइल, इस स्टाइल की क्या क्या विशेषता, खास बात क्या है इस शैली की? इस शैली में मंदिरों में खंबे अलंकृत, पतले, लंबे और गोलाई लिए हुए बनाए गए थे। इस इस जो स्टाइल है इसमें जो उनके पिलर्स थे वो कैसे बनाए गए थे? इस स्टाइल में ऑर्नेट, इस स्टाइल में जो पिलर्स थे वो ornate, thin, long and rounded थे। Ornate, thin, long and rounded, ठीक है। इस स्टाइल में मंदिर के जो पिलर्स थे वो इसी तरीके के थे, यानी अलंकृत थे, उन पर अलंकारी की गई थी बहुत सारे, उसको सुंदर सुंदरता से उभारा गया था, बिल्कुल, ठीक है। भूमिज शैली, गुर्जर प्रतिहार शैली पढ़ लिया, सोलंकी शैली पढ़ लिया, भूमिज शैली पढ़ लो, भूमिज स्टाइल पढ़ लो, ये भी इंपॉर्टेंट है। ये मैं सारे स्टाइल बताने के बाद फिर मंदिर बताऊंगा। इतना डिस्क्रिप्शन में इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपको फुल्ली नॉलेज हो, बिल्कुल फुल्ली बोल रहा हूँ, फुल्ली नॉलेज हो, क्या निकल गया यार। भूमिज शैली या भूमिज स्टाइल, ओके। राजस्थान में इस शैली का सबसे पुराना लगभग 1010 से 1020 के बीच में मंदिर पाली जिले में यानी पाली डिस्ट्रिक्ट में सेवाणी का जैन मंदिर है। देखो अप्रोक्सीमेटली 1010 से 1020 के बीच में जो सेवाणी डिस्ट्रिक्ट है वहां पे एक जैन टेम्पल है, ठीक है। कहां पे? सेवाणी का जैन टेम्पल, जैन टेम्पल सेवाणी पाली डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। सबसे पुराना मंदिर है इस स्टाइल का।
मेनाल का महानालेश्वर मंदिर एक हज़ार पिछहत्तर ईस्वी के आसपास बना था। मेनाल ये भी एक जगह है राजस्थान में, इसी शैली में, इसी स्टाइल में बना था महा महानालेश्वर मंदिर, ठीक है। इसको इंग्लिश में भी यही लिखेंगे, महानालेश्वर। बारह जिले में, बारह डिस्ट्रिक्ट में रामगढ़ का भाण देवार मंदिर, भाण देवार टेम्पल ऑफ रामगढ़, ठीक है, इसी इसी स्टाइल में बना है। और बिजोलिया का उणेश्वर मंदिर, उणेश्वर टेम्पल इसी स्टाइल में बना है। तो ये पूछ सकता है एग्जाम्पल में कि ये मंदिर किस शैली, किस मंदिर स्थापत्य शैली के अंतर्गत बना है। तो चार एग्जाम्पल दे देगा, चार में से एक सही होगा इनमें से, वो आपको टिक लगा देना है। इसीलिए मैं आपको डिफरेंट काइंड ऑफ शैली और स्टाइल बता रहा हूं ताकि आपको एग्जाम में काम आए। ओके, एकलिंग जी का मंदिर, एकलिंग जी के मंदिर की मेवाड़ियों में और पुराने राजपूत रा, राजाओं में बहुत इंपॉर्टेंस रही है। उदयपुर के हैं ये, उदयपुर में एकलिंग जी का मंदिर है। एकलिंग जी, इनके, इनको लेकर ऐसा कहा जाता है कि जो एकलिंग जी हैं ये मेवाड़ियों के और राजपूत शासकों के और इन सबके रग रग में बहते हैं। जो एकलिंग जी हैं वो इन सबके रग रग में बहते हैं। राजघराने, जो मेवाड़ के राजघराने, इनके कुल देवता है एकलिंग जी, और इनकी खूब पूजा पाठ होती है, बहुत माने जाते हैं, ठीक है। एकलिंग जी, ये इनका मंदिर है, एक एक साइड है इसका, ये मंदिर थोड़ा बड़ा है बट ये एक साइड मैंने यहाँ पे लगाया, थोड़ा सा हल्का फुल्का खंडित भी है, हल्का फुल्का, ठीक है। एकलिंग जी का लकुशील मंदिर, अगर आप लकुशील ना याद रख पाओ तो आप एकलिंग जी का मंदिर जो है वो उदय शहर के निकट नाथद्वार राजमार्ग पर, नाथद्वार जो हाईवे है वहां पे कैलाशपुरी नामक एक विलेज में स्थित है। कैलाशपुरी विलेज में लोकेटेड है ये मंदिर एकलिंग जी का। नाथद्वार राजमार्ग जो है, नाथद्वार हाईवे है उदय उदयपुर शहर के पास, वहां पे, ठीक है। इसका कंस्ट्रक्शन मेवाड़ शासक बप्पा रावल जी ने एटीन सॉरी एट्थ सेंचुरी, आठवीं सदी में करवाया। वर्तमान स्वरूप, इसका प्रेजेंट स्वरूप, आज जैसा मैंने मंदिर दिखाया आपको पिक्चर में, वो फॉर्म किसने दिया इनको? महाराणा रायमल ने इनको ये फॉर्म प्रदान किया, ठीक है। पहले बनवाया इन्होंने, लेकिन आज सुधार करके इस मंदिर में इसको प्रेजेंट रूप जो मैंने अभी आपको जस्ट थोड़ी देर पहले दिखाया वो महाराणा रायमल जी ने दिया था, ठीक है। इस मंदिर के अहाते, अहाते का अहाते का मतलब होता है कंपाउंड। तारक मेहता का उल्टा चश्मा में जो कंपाउंड है ना, वैसे ही मंदिरों में कंपाउंड, कंपाउंड में आपको याद हो जाए इसलिए मैंने वो एग्जांपल दिया है। कंपाउंड एक बरामदा, बरामदा कहेंगे, आंगन कह लो, उसमें महाराणा कुंभा द्वारा एक विष्णु जी का मंदिर बनवाया गया था इसी एकलिंग जी के मंदिर में, ठीक है। मंदिर के मुख्य भाग में काले पत्थर से बनी एकलिंग जी की चतुर्मुख प्रतिमा है। देखो, in the main part of the temple there is a four faced statue of Eklingji made of black stone. Black stone, आज मेरी प्रोनाउंसिएशन को क्या हो गया है, खैर छोड़ो। जो जो ब्लैक स्टोन है उसके, उसका एक एकलिंग जी की एक आइडल स्टैचू, मूर्ति, स्कल्पचर बनाया गया है जिसकी पूजा होती है, ठीक है। हर कोई मानता है एकलिंग जी को बहुत ज़्यादा, जितने भी योद्धा थे वो तो बहुत मानते थे, ठीक है।
किराड़ू के मंदिर बाड़मेर, मैंने अभी किराड़ू के बारे में बताया था सोमेश्वर मंदिर, इसी तरह किराड़ू का बाड़मेर, बाड़मेर में किराड़ू का मंदिर बहुत सारे हैं, किराड़ू के एक नहीं काफ़ी सारे मंदिर है एक ही साथ में, ठीक है। तो उनमें अलग अलग देवी देवताओं को स्थापित कर रखा है, इसके बारे में पढ़ाता हूँ मैं थोड़ा सा। दिखने में ऐसा ही, ये एक फ्रंट साइड दिखाया था बस मैंने, मंदिर बड़े हैं सारे साइड नहीं दिखा सकता क्योंकि इमेज इतनी ज़्यादा एक साथ दिखा दूंगा तो छोटी पड़ जाएगी, तो मैंने एक एक जो साइड मेरे को ज़्यादा पसंद आई वो मैंने दिखाई, ठीक है। किराड़ू, किराड़ू का प्राचीन नाम किराटकूप था, जो बाड़मेर में एक दूर पहाड़ी पर स्थित था। The ancient name of Kiradu was Kiratkup. Kiratkup था जो सिचुएटेड था कहाँ पे, एक हिल पे सिचुएटेड था, मौजूद था, ठीक है। यहाँ पर पांच मंदिरों का समूह है, मैंने बताया था ना आपको, ये एक नहीं पांच छह मंदिर एक साथ मिलकर बने हैं, ठीक है। यहाँ पे पांच मंदिर का ग्रुप था जिसमें वैष्णव और शैव मंदिर है। There is a group of five temple here in which there are Vaishnava and Shaiva temples, ठीक है। विष्णु जी और शिव जी के टेम्पल मिलाकर पांच टेम्पल हैं यहाँ पे। नोट, किराड़ू को राजस्थान का खजुराहो भी कहते हैं, याद रखना एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। किस मंदिर को राजस्थान का खजुराहो कहते हैं? तो किराड़ू को राजस्थान का खजुराहो कहते हैं, ठीक है। ये चीज आपको पता चल गई। ये कुछ ऐसी लाइन से जो पेपर में दर्शन हो सकते हैं, इसके ध्यान रख लेना। किराड़ू का सोमेश्वर मंदिर, जिसके बारे में मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था स्टार्टिंग में, ठीक है। यह मंदिर उच्च कोटि की तक्षण कला के साथ, तक्षण कला का मतलब क्या होता है समझते हो? तक्षण कला का मतलब किसी चीज पर उभार के बनाना कुछ भी, उस उस चीज के ऊपर ना, जैसे कोई फ्लैट चीज है, कोई बिल्कुल फ्लैट है, बिल्कुल चपटी चीज है, उस पर ठोक पीट के उसको बिल्कुल उभार के उसके अंदर की कला को निखार देना, जैसे एक पत्थर को तोड़ ताड़ के उसकी उसके अंदर से एक सुंदर मूर्ति निकाल देना, उसी को तक्षण कला कहते हैं। ये लकड़ी पे भी हो सकती है, पत्थर पे भी हो सकती है, ठीक है। यह मंदिर उच्च कोटि की तक्षण कला के साथ गुप्तकालीन व क्षेत्रीय परमार और सोलंकी शैली का अद्भुत मिश्रण है। देखो ये मंदिर तीन टाइप के स्टाइल से मिलकर बना है। एक तो आपका गुप्तकालीन गुप्त गुप्ता पीरियड के स्टाइल से, एक परमार स्टाइल से और एक सोलंकी स्टाइल से। इन तीनों स्टाइल से, इन तीनों शैलियों के मिक्सचर से मंदिर बनाया गया है। ओके, जैन मंदिर देलवाड़ा, ये काफी इंपॉर्टेंट जैन मंदिर है राजस्थान का, बहुत इंपॉर्टेंट जैन मंदिर है और बहुत सुंदर जैन मंदिर है, ठीक है। अगर आपको कभी राजस्थान घूमने का मौका मिले तो आपके, मैं ऐसा मानता हूँ कि आपके नोटों की गड्डी है वो कम पड़ जाएगी, लेकिन घूमने की जगह कम नहीं पड़ेगी, क्योंकि राजस्थान में काफ़ी जगहें हैं घूमने की, मतलब काफ़ी। अब वो अलग बात है आपके पास गड्डी बहुत ज़्यादा हो, ठीक है। लोकेटेड ऑन माउंट आबू, जो माउंट आबू है आपका काफ़ी फेमस जगह है, वहाँ पे लोकेटेड है ये। यह राजस्थान गुजरात की सोलंकी शिल्पकला शैली के एक प्रमुख नमूने, यह जो मंदिर है ये राजस्थान गुजरात की सोलंकी शैली के एक प्रमुख नमूने कहे जा सकते हैं, यानी उस शैली से बना एक मंदिर कहा जा सकता है। किस किस शैली का मिक्सचर है? राजस्थान गुजरात की सोलंकी शैली। जो सोलंकी स्टाइल था वो गुजरात और राजस्थान दोनों में फेमस था, उन्हीं का मिक्सचर ये मंदिर है। ओके, देलवाड़ा में प्रमुख जैन मंदिर, अब देलवाड़ा में जैन मंदिर मौजूद हैं बहुत सारे, एक नहीं काफ़ी सारे हैं, ठीक है। फर्स्ट इसमें इसमें बेसिकली पांच टेम्पल मौजूद हैं, बट पांच में से दो के बारे में बुक में दिया है।
इसका जो फर्स्ट टेम्पल है वो प्रथम जैन तीर्थकर ऋषभ देव का है। देखो फर्स्ट जो जैन तीर्थकर हैं ऋषभ देव जी, उनका फर्स्ट पहला टेम्पल इसमें ऋषभ देव जी का है, ठीक है। इसे तेरह, मैं पहले एक बार दोबारा इसको बताऊंगा, ठीक है। देखो देलवाड़ा जो है ना, जैसे किराड़ू था वैसे देलवाड़ा है, यहाँ पे भी पांच टेम्पल मौजूद है जैन के एक साथ। अब उसमें से दो इंपॉर्टेंट है जिसको आपके आरबीएससी की बुक में दिया गया है, तो मैं उसी दो के बारे में बता रहा हूँ कौन कौन। पहला पहला उसमें से कौन सा है? पहला है जैन, जो पहले तीर्थ तीर्थकर थे ना, जैन तीर्थ तीर्थंकर ऋषभ देव जी, उनका मंदिर है। इसे 1031 ईस्वी में यानी 1031 एडी में, एनो डोमिनी में, गुजरात के चालुक्य शासक, चालुक्य किंग भीमदेव के एक मिनिस्टर, एक मंत्री विमल शाह ने बनवाया था, ठीक है। Vimal Shah establish this temple in 1031, okay. इसका निकनेम मैंने यहाँ पे निकनेम इसीलिए लिखा है ताकि आप इसको अच्छे से याद रख सको। इसका निकनेम विमल शाही भी है, विमल शाही, विमल शाही, ठीक है, याद रख लेना इसको। सेकंड टेम्पल जो इसी में मौजूद है देल देलवाड़ा में, वो है बाईसवें जैन तीर्थंकर, ट्वेंटी सेकेंड जैन तीर्थंकर जो है नेमिनाथ जी, इनका मंदिर मौजूद है। अब इसका कंस्ट्रक्शन वास्तुपाल और तेजपाल द्वारा, by Vastupal and Tejpal in twelve thirty, ठीक है, 1230 में करवाया गया। स्पेशलिटी ऑफ दिस मंदिर, इस मंदिर की स्पेशलिटी क्या है नेमिनाथ जी के मंदिर की? इस मंदिर में मंडप, स्तंभों, छतरियों और वेदियों के निर्माण में सफेद पत्थर का, व्हाइट स्टोन का यूज हुआ है। किसमें? इसके जो मंडप हैं, इसके जो पिलर हैं, इसकी जो छतरियां हैं और इसकी जो वेदियां, ठीक है, वेदियां को आप क्या कहोगे? मैटिक्यूली, मैटिक, ये रहा इसका मैटिक्यूलसली, मैटिकुलसली, ठीक है, मैटिकुलसली, ठीक है, वेदियां, ठीक है, ये सब किसके द्वारा बनाई गई हैं? व्हाइट स्टोन के द्वारा। व्हाइट स्टोन यूज यूज किया गया है इसके मंडप में, इसके जितने भी पिलर है उसमें, इसकी जो जितनी भी छतरियां हैं उसमें। छतरी का मतलब वो अम्ब्रेला वाली छतरी नहीं, छतरी भी एक मैंने आपको दिखाई थी जब मैंने दुर्ग वाला चैप्टर पढ़ाया था, तो उसका फर्स्ट जो टॉपिक था उसमें मैंने एक पिक्चर दिखाई थी। वैसे छतरियों को मैं दोबारा पढ़ाऊंगा, ठीक है। जगत शिरोमणि मंदिर आमेर, इसकी एक खास बात बताता हूँ मैं आपको, ठीक है। जो हमारी कृष्ण भक्त थी ना मीरा, वो एक मूर्ति की पूजा किया करती थी। अब उसी मूर्ति को ऐसी ऐसा माना जाता है कि उसी मूर्ति को इस यहाँ के एक राजा है, उनका नाम बताता हूँ, उनका नाम है मानसिंह जी, वो चित्तौड़गढ़ से लेके आए थे, उसी मूर्ति को यहाँ पर स्थापित किया था। अब ये बना कैसे इसको बता देता हूँ। बाकी सारे मंदिर ना आपकी बुक में बहुत छोटे छोटे दिए हुए हैं, ज़्यादा डिटेल में नहीं दिए हुए, इसी में से क्वेश्चन बनेंगे अगर बन सकते हैं तो, ठीक है। आमेर स्थित इस मंदिर का निर्माण कछवाहा शासक मानसिंह की पत्नी कंकावती ने अपने पुत्र जगत सिंह की याद में करवाया था, ठीक है। This temple at Amer was built by Kankavati wife of Mansingh, Kachwaha rural ruler Mansingh in the memory of her son Jagat Singh. Jagat Singh की याद में मंदिर बनवाया गया, ठीक है। अब उनकी याद में एक मंदिर बनवाया गया और ऐसी मान्यता है कि इस मंदिर में जो मूर्ति है काले कलर की कृष्ण भगवान की, ब्लैक स्टोन आइडल है जो कृष्ण भगवान का, वो मानसिंह जी चित्तौड़गढ़ से लेके आए थे और ऐसा माना जाता है कि ये वही मूर्ति है जिसकी पूजा मीरा जी की जा मीरा जी करती थी, ठीक है।
हर्षत माता मंदिर अभानेरी, ठीक है, अबाने में अभानेरी नामक स्थान पर स्थित हर्षित माता का मंदिर गुर्जर प्रतिहार काली आ, कालीन कला का एक उत्कृष्ट उदाहरण है, काफी अच्छा एग्जाम्पल है गुर्जर प्रतिहार स्टाइल का हर्षित माता मंदिर अभानेरी, ठीक है। ग्यारहवीं शताब्दी में इस मंदिर को महमूद गजनवी ने नष्ट कर दिया था और यहाँ पे पहले क्या था, एक, एक विष्णु मंदिर था एक। तो देखो मैंने आपको बताया था अगर आक्रमणकारी आक्रमणकारी नहीं आते और वो मंदिर को नष्ट नहीं करते तो हमारे पास बहुत सारी हेरिटेज मौजूद थी, ऐसी धरोहर मौजूद थी हमारी जो पूरी दुनिया के पास किसी के पास नहीं थी। जब पूरी दुनिया में लोग शिकार करके अपना दाना पानी चला रहे थे ना, तब हमारे यहाँ पे बहुत ऊंचे ऊंचे दुर्ग मंदिर महल बन रहे थे, बहुत ऊंचे ऊंचे मंदिर, ठीक है, तोरण द्वार बहुत ऊंचे ऊंचे बनाए जा रहे थे, ठीक है। बट आक्रमणकारियों ने हमारे चीज़ें तोड़ी और उसके बाद फिर हमारे को जितना भी है पर कोई नहीं, हमें उस पर भी गर्व होना चाहिए। जितने भी हमारे भारत की भूमि पर चीज़ें बनी हुई हैं हमें उस पर प्राउड फील होना चाहिए, ठीक है। खैर महमूद गजनवी ने इसको नष्ट कर दिया था। ये एक विष्णु टेम्पल था, विष्णु जी का मंदिर था, ओके। शिव मंदिर बाड़ो बाड़ोली बाड़ोली, ठीक है, चित्तौड़गढ़ जिले में स्थित बाड़ोली शिव मंदिर पंचायतन शैली का मंदिर है। देखो मैंने अभी आज तक आपको तीन शैली बताई थी, सोलंकी, गुर्जर प्रतिहार शैली, ठीक है। उसके अलावा एक शैली और आ जाती है यहाँ पे पंचाय पंचायतन शैली। पंचायतन शैली भी एक मंदिर निर्माण की एक फॉर्म है, शैली है। उसके अंतर्गत ये शिव मंदिर बाड़ोली में बनाया गया था चित्तौड़गढ़ जिले में, ठीक है। इसमें जो मुख्य मूर्ति है, मेन आइडल है, वो शिव और पार्वती जी का मुख्य आइडल रखा गया इसमें, मुख्य आइडल कह लो, मूर्ति कह लो। ऐसी मान्यता है कि इस मंदिर का निर्माण हूण शासक तो तोरमाण के पुत्र मिहिरकुल ने करवाया था, ठीक है। ऐसा माना जाता है कि ऐसे एक चीज़ है, लोग ऐसा मानते हैं कि it is believe that this temple was build by, ठीक है, मिहिरकुल, ठीक है, मिहिरकुल ने बनाया था इस टेम्पल को, ऐसा माना जाता है। शिव मंदिर, अब एक और शिव मंदिर है भणदेवर, ठीक है, भणदेवर, ठीक है, भणदेवर, भणदेवरा, भणदेवरा में स्थित शिव मंदिर एक और शिव मंदिर है, ये भी काफ़ी फेमस है। ये कहाँ स्थित है? रामगढ़, बारह बा, बाणा जी, बाणा जिला जो है आपका, जो बाणा डिस्ट्रिक्ट है उसमें मौजूद है ये रामगढ़ में। रामगढ़ में एक जगह है भणदेवरा, वहाँ पे शिव मंदिर एक मौजूद है, काफ़ी फेमस है। इसका कंस्ट्रक्शन मेघ इसका कंस्ट्रक्शन मेघवंशीय राजा मलय वर्मा ने दसवीं शताब्दी टेंथ सेंचुरी में करवाया था, ठीक है। ये किस स्टाइल के अंतर्गत आता है? पंचायतन शैली के अंतर्गत आता है। भणदेवर भणदेवर का शिव मंदिर हड़ौती का खजुराहो के रूप में प्रसिद्ध है। अब तुमसे कुछ पूछ ले, हड़ौती के खजुराहो के रूप में कौन सा टेमल टेम्पल फेमस है, तो आप बोलोगे जो भणदेवरा का शिव मंदिर जो है वो इसमें इस स्टाइल में काफ़ी फेमस है, ठीक है। जैन मंदिर रणकपुर, ये भी काफ़ी सुंदर मंदिर है, इसकी तो सुंदरता काफ़ी देखने लायक है। जैन मंदिर कौन सा? रणकपुर, ठीक है।
पाली डिस्ट्रिक्ट में स्थित रणक, रणकपुर जैन मंदिर अपनी अद्भुत शिल्पता और भव्यता के लिए काफ़ी विख्यात है। अपनी अद्भुत शिल्पता यानी क्राफ्टमैन, क्राफ्टमैनशिप और ग्रेजनर, ग्रेजर यानी अपनी भव्यता के लिए काफ़ी फेमस है मंदिर, ठीक है। इसका कंस्ट्रक्शन किसने करवाया? इसका कंस्ट्रक्शन प्रथम जैन तीर्थकर आदिनाथ को समर्पित, जो पहले जैन तीर्थकर आदिनाथ को समर्पित ये जो मंदिर है, ठीक है, तो प्रथम जैन तीर्थकर जो थे आदिनाथ, उनको समर्पित, उनको डेडिकेटेड ये फर्स्ट मंदिर। इसका निर्माण महाराणा कुंभा जी के पीरियड में हुआ था। या किसने करवाया था? धारिण धा, धरणी शाह नामक एक जैन ट्रेडर यानी एक जैन व्यापारी ने इसका कंस्ट्रक्शन करवाया था, ठीक है। 1444 यानी 1444 पिलर पर टिका टिका होने के कारण इसे खंभों का अजय बगर भी कहा जाता है। अजय बगर, भाई खंभों का अजय बगर, कितने खंभे हैं? 1444 पिलर, बहुत होते हैं ये, ठीक है। और इसीलिए इसको खंभों का अजय बगर भी कहा जाता है। पूछ सकता है खंभों का अजय बगर किसे कहा जाता है, ठीक है। मंदिर के चार मुखी आदिनाथ की मूर्ति, मंदिर में फोर फेस्ड आदिनाथ जी का आइडल है, इसी वजह से इसे चौ चौमुखा मंदिर भी कहा जाता है, इसे चौमुखा मंदिर भी कहा जाता है, जस्ट because of यहाँ पे फोर फेस्ड आदिनाथ जी का आइडल यानी मूर्ति मौजूद है। सास बहू मंदिर नागदा, सास बहू का मंदिर, ये इसका मतलब ये नहीं कि यहाँ पे सास और बहू, दो सास बहू कभी हुई होंगी उनका मंदिर है, नहीं, ये एक्चुअली में दो पेयर ऑफ विष्णु जी का टेम्पल था, विष्णु जी के दो जुड़वा मंदिर यहाँ पे मौजूद है, ठीक है। एक थोड़ा छोटा और एक थोड़ा बड़ा है, लेकिन इसमें आर्किटेक्चर काफ़ी बेहतर था, बस इसको नाम दे दिया गया सास बहू का मंदिर। असल में पूछ लिया जाए कि अगर सास बहू के मंदिर में किस देवता की पूजा होती है तो आप विष्णु जी की पूजा बताओगे इसमें, ठीक है। ये उदयपुर से 27 किलोमीटर दूर नागदा में लोकेटेड है, ठीक है। इसका कंस्ट्रक्शन 1026 ईस्वी में गोहिल शासक श्रीधर ने करवाया था, ठीक है। सास बहू का मंदिर असल में दो जुड़वा वैष्णव मंदिर है। The Saas Bahu temple is actually the two pair of Vaishnav temples, ठीक है। I hope आपको इतना समझ में आ गया होगा। बचा है कुछ? हाँ, सचिया माता मंदिर ओसिया। अब देखो ओसिया जो है वहाँ पे सिर्फ सचिया माता का मंदिर नहीं है, वहाँ पे तीन चार पांच मंदिर और भी हैं, ठीक है। कुछ जैन टेम्पल हैं, कुछ शैव टेम्पल है, कुछ विष्णु टेम्पल भी हैं, तो उनके बारे में भी ज़्यादा कुछ दिया नहीं बुक में, जितना दिया मैंने उतना ही लिखा है, ठीक है। लोकेटेड इन जोधपुर से 57 किलोमीटर की दूरी पर दक्षिण पश्चिम दिशा में ओसिया स्थित है। ये जो ओसिया है ये कहाँ पे लोकेटेड है, ये कहाँ पे सिचुएटेड है? ये साउथ वेस्ट डायरेक्शन में, ठीक है, 57 किलोमीटर के डिस्टेंस पर जोधपुर से, ठीक है। और यहीं पे आपका सचिया माता का मंदिर भी मौजूद है, ठीक है। ओसिया में कुछ और टेम्पल भी है, there are some few other temples in Osian, ठीक है। एक है ओसिया में वैष्णव मंदिर, अगर विष्णु जी के टेम्पल की बात करें तो वहाँ पे हरिहर मंदिर है और हरिहर टेम्पल है और सूर्य टेम्पल यानी सन टेम्पल या और हरिहर मंदिर दोनों मौजूद है। इसके अलावा यहाँ पे जैन का एक महावीर मंदिर भी मौजूद है ओसिया में। तो यही थे आपके आज के जितने भी मेरे को मंदिर कराने थे, मैंने सारे मंदिर आपको करवा दिए हैं।
छूटेंगे नहीं, ये मेरे को लगता है 99.9%, 100% तो कुछ भी नहीं होता, बट वी कैन प्रिडिक्ट कि हमने जितना पढ़ा है उसमें से आ सकता है। तो आप इसी को आगे लेकर चलो, ठीक है। और अगर आपको कोई भी दिक्कत परेशानी हो तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करो, या तो आप टेलीग्राम पे कमेंट करो, या तो आप मेरे को टेलीग्राम पे अगर आपसे बन पड़े तो मैसेज कर सकते हो टेलीग्राम पे, वरना आप कमेंट सेक्शन में भी कर देते हो तो हम उसका रिप्लाई दे ही देते हैं, ठीक है। तो आपका सीरीज़ के सीरीज़ के ऊपर काम चल रहा है, फर्स्ट सितंबर डेट अनाउंस है और बहुत जल्द आपका पेडागॉजी सेक्शन भी शुरू होने वाला है। और जितने भी आपके टॉपिक बच रहे हैं रिमेनिंग, मेरे को याद है वो सारे, वो मैं आपके पूरे करवाऊंगा। अगस्त आपका पूरा खत्म होते होते आपके सारे टॉपिक निपटा देंगे। सितंबर में सिर्फ प्रैक्टिस करेंगे, फिर अपना छब्बीस तारीख के बाद चाय समोसे खाना, ठीक है। गुरुजी याद रहे तो याद रखना, ना रहे तो कोई बात नहीं। खैर ये मजाक की बात थी। अब इसके बाद अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना, शेयर जरूर करना, अपने दोस्तों को बताना कि कोई ऐसा चैनल है जहाँ पे पढ़ाई हो रही है, ठीक है। तो बस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद, अपना ख्याल रखिए, बाय।